हलो बच्चों, let's read the question, यह जो छो इसका यूपीसी नेम क्या होगा देखो, इसमें जो फंशनलेटी है वो इथर है, ओके बच्चों, क्या है, एथर को नाम कीसे देते हैं, ओक्जी करके देते हैं, और यह इताइल गरूप, यहां पर साथ में लगा हुआ है, तो यह इताइल बन जाया खेते हैं, इंपर लख देते हैं उसको पूरा इतोकिसी ओके बच्शों क्या बन जाएगा ये उसको बन इसमें क्या करेंगे बच्छों जैसे жंदलिकर dusty escrito आप की जे वेंबर की तो कattan क्रेश जाएंगे को स्पार्षाइब क हिते हैं मेन चेन यह आपकी यही बनेगी इसमें, यह साइक्लो हेक्जेन, okay, साइड से टूरेंट का नाम देंगे बच्छों, तो यह तो हो गया, इथोक्सी, okay, और जब हम, यह, इथोक्सी हो गया, बच्छों, okay, तो देखो, इसमें हम इसको इथाईल के साथ में प्रशन के साथ मोग्सी क्यू नहीं दे रहे हैं, कम कार्बन एटम वाले प्रशन के साथ में, जब एथर का नाम आता है, तो इसी का नाम पहले आता है, इथोक्सी वाला, okay, तो यह आजाएगा आपका इथोक्सी, इतोक्सी की पोजीशन क्या होगी बच्छो ये sum of low control के हिसाब से देंगे बच्छो मत्रव जैसे ये और ये दो ग्रूप्स इनकी जो पोजीशन होगी ना उनका sum जो है minimum आना चाहिए तो वो कैसे आएगा देखो अगर इसको 1 दे दिया और इसको 2 दे दिया और बच्छो क्या बनेगा बच्छो ये बनेगा आपका 2-ethoxy और ये दो-methyl group है बच्छो ओके तो वन वन पर दोनों वन पही है बच्छो दो-methyl है तो इसके लिए लिखेंगे करेक्ट आंसर, option 2 और ये जो बच्छो है कि नॉमन कलेचर ओफ और अर्गेनिक कंपाउंट्स कंटेनिंग फॉंशनल ग्रूप्स ये हम अपनी क्लास 11 की NCRAT से रेफर कर सकते हैं चेप्टर नमबर 12, पेज नमबर 336 onwards, I hope आपको एकदम क्लियर हो गया होगा, thank you बच्छो